तो भाई लोग, ओमेंस प्रीमियल लिग 2013 का जो मैस नमबर 13 है न यो यूपी वेरियज वर्चेज रोयल चैलेंजर्स बैंगलोर ओमेंस के 20 में खिला जाएगा अगर हम इस मैस की बात करें तो डॉक्टर डी वाई पार्टिल स्पोर्ड एकारडमी नवी मुंबई में खिला जाएगा आज की इस वीडियो में हम जानेंगे यह जो मैदान है यहाँ के मैदान पर आज की मैदान पर कितना स्कोर बनेगा और कौन सी बल्लेवाज ऐसी होंगी जो यहाँ की पिछ पे सबसे ज़्यादा रन ठोकेंगी कौन सी ऐसी गेंदवाज जो यहाँ की कंडिशन को अच्छे से रीड करके सबसे ज़्यादा बिकिट निकालेंगी यहाँ के मैदान पर और पिछ के बारे में तो A to Z जानेगे जो आज की मैच होगा यहाँ की फिछ पे कैसे चलेगा बीइवियर क्या होगा कंडिशन क्या होगी कितना स्कॉर बनेगा क्या हो चीज होगा या फिर डिफार्ड होगा इसमें से कोई आएके रन ठोक के जाएगा वहीं दोस्तों आर्सी भी उमेंस की बात कर जैसे कि आप सब को पता है इसमीती मंधना बहुत बड़ी बल्ले बाज है यहीं पिछले तीन मैचों या चार मैचों से बल्ला ना चला तो क्या आज की मैच में वापसी करेंगी मंधना और लंबी बारी खेलेंगी सोफी डिवाइन जिस तरह से लगता सभी मैचों में रन बना रही क्या वैसी रन बनाएंगी या फिर एलीस पेरी जिस तरह से लगता सभी मैचों में रन बना रही वैसे यहां पर भी रन बनाएंगे, इधर नाइट अभी तक नहीं चली क्या वो आज चलेंगे, रीचा गोज भी अच्छी से खनीज ना कर पाएंगे, यह सारी चीज़ें यहां पर जानेंगे, और जैसे रेनुका सिंग की बात कर लें, रादेशी गाकवार की बात कर लें, इंडिया के लिए खेलती है, लेकिन अभी तक उमेस प्रीमियर लीग में बढ़िया पर्फोर्मेंस ना कर पाएंगे, यहां के माधान पर बढ़िया पर्फोर्मेंस कर पाएंगे, सबसे ज़्यादर बिकिट निकालनेंगे, यहां निकाल पाएंगे, वेगन सूट की बात क जानेगे आज के मैच में कौँसी ऐसी बैटर है जो सबसे ज़्यादा रंट होकेगी कौँसी ऐसी गेंद वाजे तो सबसे ज़्यादा बिकेट निखालेगी तो अगर हम इसका पता चल जाएगा तो फंटैसिक रिकेट के जो बिनिक टीम है उसे बनाने में आसानी तो होगी आजी बिलकुल भी आसानी होगी और इसके अलामा आपका भाई आपके लिए एक जवर्जस टीम बना का देगा भी तो इंतिजार किस बात कर वीडियो इंपोर्टेंट है ना तो ऐसा मैं करता हूं जल्दी से स्टार कर देता हूं तो आप भी ऐसा करो जल्दी से भाई के च जैनल को सबस्क्राइब करना इतना तो कर सकते हैं अगर हम इनके खेमे में चेंजर की बात करें तो में बीकुए भी चेंजर ना होगा पिसले मैच पर दोनों टीमों की प्रोपर प्लेंग लेइंग ना मिलेगे टेलिग्राम पर इस मैच की दो टीन प vein आपको भी मैच्व मेहना जवाएं कर डाले बस एक चीज का ध्यान देना यह इसलिए इतर उट और के से मिरे टेलिगरम जोई नहीं करना जो लिंक की मिलेगर इसके अपसर में बस रुए से जोईन करें तो भाई लोग हमाई पास दोनों टीमों की प्लेइंग लेमस आगे न अब जानते हैं इसमें से कौन सी बहन चलेगी और कौन सी अपनी बहन ओ जाएंगी फ्लोप लेकिन उस यहां के मंदान पर अभी तक जो मैच कहले गए ज्यादा मैचों में क्या हुए टार्गेट जेज ज्यादा हो रहे हैं अब रेस स्कूर यहां पर ठीक ठाक रण बनता तो बल्लेवाजों को रखना है तो कौन से बल्लेवाज को रखना एपनी फंटैसिक टीम में वह आगे एपकर 156 166 के नीचे स्कूर बनेगा तो तर्य जो सकता है टार्गेट डिफैंड की बात करें 182 142 प्रम बनेगा तो दर्स मैंच में से आछ मैच में हो सकता है 166 से 182 के 20 में इ स्कूर होगा तो आप समझ जाना अभी जो मामला है यह तो बराबरी का आ गया तो भी हो सकता और defend भी हो सकता है इस मैदान का जो हाइस स्कॉर है फरस इनिंग का 211 रन जो की देल ही capitalS umens के नाम पर है lowest score यहां पर फरस इनिंग का 105 105 और आल आउट ये भी देल ही capitalS umens के नाम पर इससे क्या साबित होता है अगर आप अच्छी गेंदवाजी करो कि बिकेट मिलेंगे अच्छी गेंदवाजी ना करोगे रन पड़ेंगे क्योंकि एक ही टीम एक टीम के सामने 211 बना लेती है और वही टीम अगली टीम के सामने 105 पे आलोट हो जाती है हाइस टोडल चेज की बात करें यहां के मदान पर 169 जिसे यूपी वै सामने किया था मतब डिफैन करने के लिए आपको लंबा स्कूर यहां पर बनाना ही पड़ेगा यह आकड़े दिखा रहे है तो 150 की निचे फर्स इनिंग में टू टाइम स्कूर बना 150 से 169 की बीच में फर्स इनिंग में दो बार स्कूर बना 190 या इस ते ज्यादा फर्स इन बाद में जो सर्फेस से ड्राई है जब संबल संबल के खेल लही होती तो बाद में जो इस पिन के लिए पिछ यहां का सपोर्ड करने लगता थोड़ा बहुत है उनके पास बैटिंग होती है तो कहते हैं कोई नहीं एकाता दूस बिकिट जाएगा मारते रहो चोके शके लगाते रहो क्योंकि यहां की जो बॉंडरी लेंते हैं वो तो इसी मीडियम है तो जो इस पिनास गेंदवाच उनको बिकिट तो मिलते हैं अगर हमके सामने अटेक करने जाएंगे तो रन भी उ अच्छों में अच्छी पारी ना आई अलाकि मैं मानता हूं जो आर्शीबी की गेंदवाजी उतनी ज्यादा अच्छी ना है और यह जो मैदान है बैटिंग के लिए बढ़िया लेकिन मुझे फिर भी लगता है देविका बैद्या आज की मैच में ज्यादा लंबी पारी पांदस पंदरा बना के वापस लिजाएंगे तो इनसे ना हमें आज के मैच में थोड़ा सा बच के रहना चाहिए अलेजा हैली की बात करते हैं इन्होंने चार मैच के लाग वन एट्टी फाइव एक्सुपिचासी नों की पारी खेली मतलब चार मैच में एक्सुपिचास सहरावत की बात करते हैं इनको मैच में शुरुवाद बढ़िया मिलती 15-25 पारी खेली लेकिन लंबी पारी ना कहल पाती है और ज्यादा लंबी पारी खेल पाएंगे आज की सहरावाट को आज के मैच में हमें अपनी टीम में रखना चाहिए किडन नाओगेरे की बात करते आती तब तक जो बोल होगा ना थोड़ा सा ग्रीब बनाने लगेगा तो I think कि रन नावगरे आज की मैच में न चल पाएंगे पांधस पंदरा बना के चली जाएंगी फ्लोफ हो जाएंगे तो आपना इनसे थोड़ा सा बच के रह सकते हैं इस पूरे प्रीमियल लिंग में अभी तक इनक तक कभी बल्ले वाजी करने आती आती है कभी बल्ले वाजी का नमबर आता है कभी आता नहीं है लेकिन गेंदर पांच वार्च चुछा है मैं वानती हूं आर्षेभी कि जो बल्ले बाजी बढ़िया है लेकिन आज के मैस में मुझे लगता है बढ़िया गेंदवाजी करेंगी और दो-तीन बिकेट लेकर जा सकती किफायती भी रहेंगी कौन दीपती सर्मा तो आज की मैस में अपनी टीम में हमें जगें मुझे नुक् developments देनी सब्सक्राइव 8 बिकेट मतलब बढ़िया गेंदवाजी कर रही है जहां भी जाती गेंदवाजी बढ़िया करती है मैं वानता हूं RCB की बल्लेवाजी लंबी है फिस बैटिंग के लिए उतना जाता बढ़िया नहीं है लेकिन फिर भी यह ऐसी गेंदवाज है मुझे लगता है 2-3 बिकेट लेके जाएंगे और किफाती भी होगी कौन सोफी स्केल्टन तो इनको हमें अपनी टीम में आज के मैच में रखना चाहिए सब नीम इसमाइल की बात करें तो पिछले मैच में खेला था बढ़िया गेंदवाजी करी थी उचने बिकेट ना मिले जितने मिलने चाहिए थे लेकिन मुझे लगता आज के मैच में इनको थोड़ा सा रन तो बढ़ जाएगा लेकिन ये भी 2-3 बिकेट लेके जा सकती कौन सबनीम इसमाइल तो इनको भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगे देनी चाहिए अंजली सरवानी की बात करें तो एकाता दो मैच में ठीक ठाक गेंदवाजी करी थी बहुत अच्छी नहीं कह सकते हैं लेकिन आज की मैच में इसको अंजली सरवानी को आज के मैच में थोड़ा सा बच केरना चाहिए राजस्री गयाकवाड की बात करें तो काफी जादा एक्सविरियंस गेंदवाज है लेकिन अभी तक अपने एक्सविरियंस का फादा ना उठा पाई अच्छी गेंदवाजी जादा ना कर पाई हैं मुझे लगता है आज की मैच में यह फिर से फ्लोफ हो जाएंगे एक आता बिगड़ तो मिल जाएका लेकिन काफी ज्यादा महेंगी साब भी तो सकते कौन राजस्री गयाकवाड तो मुझे लगता है इनसे भी ना आज की मै सब्सक्राइब से यह काफी खराब फॉर्म से जोज नहीं है इस मीर्ती मंदना लेकिन मुझे लगता है आज ये ना कमबैक करें और दर्फ जसे तरीके से कमबैक करेंगे एक मिलगता आज अके लेक मैच में ही मार के जाएंगी मतलत Might लूंबी 70 35-40 सनों की पारी खेलती जैसे शुरुवाद चाहिए होती वैसे शुरुवाद देखे जाती किसको RCB उमेंज को मुझनलता आज की मैस में फिर से 30-35 या 40 सनों की तावरत और पारी खेलेंगे कौन तो सोफी डिवाइन को भी हमें आज के मैस में अपनी टीम में जगे देनी है और हो सके तो कैप्टन और वाइस केप्टन करना किसको सोफी डिवाइन को एलेस फैरी की बात के तो आप सबको पता है RCB उमेंज के लिए अभी तक सबसे ज़्यादा रन यही बना रही है जो इन्होंने 5 मैस के लाइस में 195 एक पिंचानना बेन मारा मतलब काफी बढ़िया पल्ले बाजी करें कौन एलेस फैरी को भी हमें आज की मैस में अपनी टीम में जगे देनी चाहिए है एदर नाइट की बात करें तो किसी मैस में एक आता दो मैस में 20-25 या 30 अनों की पारी खेले थी नहीं तो बल्ले से इनके रन न निकल ला वैसे भी नीचे बल्ले वाजी करने आरे गेंदवाजी की बात करें तो इन्होंने जो अभी तक 5 मैस के लिए उसमें 4 बिकट निकालें आप सोचलो आर्ची बी उमेंस के लिए सबसे बढ़ी है जो गेंदवाजी कर रही है वह एदर नाइट कर रहे है पांच मैस के लिए 4 बिकट निकाले तो मतलब जब इस ओलांडर की यह कहानी 5 मैस में 4 बिकट तो बाकि गेंदवाजों की क्या कहानी होगी जो सबसे बढ़ी है यह कर रहे है एदर नाइट तो बाकि जो προ पर गेंदवाजे उनकी क्या कहानी होगी वैसे आगे बात करें है लेकि मुझे लगता है आज के मैस में हेदर नैट को हमें अपने टीम में रखना चाहिए मुझे लगता है बीस पचीश की पारी भी खेल सकती है एक आता दो बिकेट भी लेके जा सकती कौन हेदर नैट तो इनको हना हमें आज की मैस में अपनी टीम में जगे नहीं जावी रिचा गोस की लात करें तो काफी बढ़ी है पिकट कीपर है लेकिन बल्चा बुढ़ पाफ के थो बढ़िया है कवे मोड़ेता है लेकिंगर उसके बाद फिर से ये भी बहकी-बहकी शी नजर आए अमने लगता है अच कि मैंजे कों भाद कि का साथ आएंगी और दिसा बहक के चली जाएंगे तो आई तिक हमें नहीं से थोड़ा सा बच कहना चाहिए मेगन सूट की बात करें काफी ज्यादा एक्स्विनियंस गेंदबाज है काफी ज्यादा बेहतर गेंदबाज है लेकिन अभी तक बहकी बहकी से नज़राई सोबना भी ना अभी तक कुछ खास परफॉर्मेंस ना कर पाएंगे थोड़ा सा एकाता बिकट तो मिल जाएका लेकिन महेंगे साबित होंगे तो आचा सोबना से हमें आज की मैच में थोड़ा सा बस करना चाहिए बाकी रेनुका ठाकुर सिंग की बात करें तो ठाकुर जी आपको क्या हो का यह जो हमारी बहन थी ना वरलकप में तो बढ़ी अची गेंदवाजी कर रहे थी लेकिन जब उमेस प्रिमेर लिक की बात आई तो सोच रहें कि हम क्यों मालिया के लिए तिनी अची गेंदवाजी करें लेकिन मुझे लगता कैंगे नहीं बहुत हो गया आ के लिए दम पर RCB को जीता ना पाई वैसे कहते हैं नहीं लड़किया के लिए दम पर कहां जीता पाएगी लेकिन प्रिती बोस ने इंप्रेस किया है और मुझे लगता उस इंप्रेसन का आज रिजल्ट भी आएगा तो तीन बिकेट लेके जाएंगी कि फाती होंगे कौन तो आई तिंक प्रिती बोस को आज के मैच में हमें अपनी फंटैस्टी किरिकड के टीम में जगे देनी चाहिए तो भाई लोग हमने यहां पे ना सभी प्लेस के बारे में जान लिया किनकी परफोर्मेंस अच्छी हो सकती है और कौन हो सकती है फ्लॉप तो उमीद है इस व मैच की दो तीन टीम चाहिए तो आपको करना है कुछ भी नहीं करना डिस्किप्शन में जाना है वहां पर टेलीग्राम की लिंक की मिलागी मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना है मैं आज स्टार्ट होने की 20-25 मिट पहले आपको इस मैच की जो फाइनल टीम होगी ना वो मैच की ज्वाइन करना जो लिंक की मिलेकर डिस्कैप्श जयं में बस वहीं से ज्वाइन करें तो भाहि लोग आज की वीडियो में इतना ची लगी है तो यारो लाइक कर दो सब्सक्राइब निक ए तो कर दो सब्सक्राइब मिल ते हैं अगले मैच की rich फ्ली